महराश्री की वर्ली विधानसवा सीट पर शिफसेना के नेता आदित्य ठाकरे को विधानसवा में कड़ी टकर मिलने की संभावना है। ये चुनाव उनके लिए अगनी परिक्षा मानी जा रही है। मुख्य मंतरी एकनात शिफसेना ने वर्ली विधानसवा स्वेतर से राज्य सबसांसल मिलिंद देवडा की उमीदवारी की घोशना की। एमिनस की ओर से संदीप देशपांडे को उमीदवार घोशित किया गया। इस तरह से वर्ली विधानसवा शेत्र में त्रीकोने लडाई होनी की संभावना है। ऐसे में आदित्य ठाकरे के खिलाव देवडा को खड़ा करने के फैसले से वर्ली में मुकाबला काफी रोमान चक हो जाएगा। इस सीट के नतीजों पर पूरे महराश्र की नियज़र रहेगी क्योंकि पूर्व मुक्य मंतरी उद्दब ठाकरे के बेटे और ठाकरे समू के विधायक आदित्य ठाकरे सुनिर्वर्चन श्रेत्र के वर्तमान विधायक है। विधानसबा चुनाओ में भी ये ठाकरे ग्रुप के अधिकारे को मिद्वार हैं। एक नाशन्दे की पाटी ने रवीवार को मिद्वारों की दूसरी सूची की घोशना की। इस लिस्ट में मिलिंद देवरा को वर्ली से उमीदवार घोशित किया गया। वर्ली में उनका अच्छा दबदबा है। कॉंग्रेस में रहते हुए वे मुंबई से सांसद भी चुने गये थे। पिछले विधानसवा चुनाओं में वर्ली विधानसवा श्रेत्र में बेहत नाच के घटना क्रम हुआ था। वर्ली से रकामपा के ततकालिन संभावित उमिदवार सचिन अहीर शिफसेना में शामिल हुए थे। चुकि ठाकरे परिवार का पहला वेक्ति विधानसवा चुनाव लड़ रहा था। इसलिए वर्ली सीट पर आदित ठाकरे को नीर विरोहोद निरवर्चत कराने के प्यास किये गये। उसके लिए मंसे से भी अनुरोद किया गया था फिर भी विपक्ष ने उमीदवार उतारे। लेकिन इस निरवर्चन श्रेतर में सिफसेना और भाषपा की अधिक ताकत और मैदान में उतरने के कारण आदित ठाकरे ने इस निरवर्चन श्रेतर में असानी से जीत हासिल की थी आदित्य ठाक्रे को 89,248 वोट मिले थे जबकि NCP के सुरेश्ट माने को 21,821 वोट मिले थे आदित्य ठाक्रे ने असानी से जीत हासिल की थी लेकिन इस बार वरली विदानसवा शेतर का चुनाओ बहुत अलग है क्योंकि तीनों ही उमीदवार मजबूत हैं शिवसेना में विभाजन के बासे महराश में आदित्य ठाक्रे का इक अलग ही आकरामक रूम देखने को मिला आदित्य ठाक्रे समय समय पर मुखिमंतरी एकनाश ешिंदे पर हमला बोलते रहे उन्होंने एकनाथ शिंदे को भी चुनाव में उनके सामने खड़े होने की चुनोती दी थी चुकि आधित ठाकरे ने सीधे तोर पर शिंदे को चुनोती दी थी अब एकनाति शिंदे ने उनके खिलाफ एक बहुत ताकटवर नेता को मैदान में उतार दिया है, वहीं राज ठाकरे की उमीदवार, संदीब देश पांडे भी बराबर की उमीदवार है, इस सीट पर बहुत कड़ी और त्रीकों ने लड़ाई होने के असार है, शिफसेना न रवीवार को बी सीटों के लिए अपने उमीदवारों की घोशना की, इसने बिजेपी के लोकसबस सदसे नरायन राने की बेटे निलेश राने को कुडाल विनवर्षन शेतर से मैदान में उतारा, उनके छोटे भाई और मौझूदा विधायक नितेश राने को बिजेपी सिंदू दुर्ग जिले के कंकावली से फिर से उमीदवार बनाया, पाठी ने वाशीम जिले के रिसोर्ट से विधान परिशर सदसे और पूर्वसांसर भावना गवाली को चुना है, जबकि एक अने MLC अमश्या पडवली धुले जिले के अकुल कुवा निवर्चन शेतर स सिर्फ शेना के टिकेट पर चुनाव लड़ेगी, महराष्ट में 288 सदस्य विधान सबर के लिए 20 नेवेंबर को वोट डाले जाएंगे और वोटर की गिंती 23 नेवेंबर को होगी, यहां नामंकन दायर्क करने की आखरी तारिक मंगलवार 29 नेवेंबर है, ऐसे में माना ज तक सारी सीटों पर उमिद्वारों की घोशना हो जाएगे, इस पुरी रिपोर्ट को लेकर कि आपकी क्या को चुड़ा है, कमेंट बॉक्स में बताए, तो तक लिए देखते रहें, लाइव टीवी नेवें